क्या हाल है यार आप सभी के। मेरा नाम अक्षत शर्मा, देख रहे हैं हमारा बहुत ही ज़्यादा प्यार सा channel Psychoprodigy and I hope आपको ये एक न्यू लेक्चर दिखा हो of our great C series of DUSOL। आपके एग्जाम्स है DUSOL semester 1 के, एंड हम अभी प्रिपरेशन कर रहे हैं for cognitive psychology exam, right. तो हम COGNITIVE PSYCHOLOGY के एग्जाम की प्रेप कर रहे हैं। तो आज क्लास में हम करेंगे last unit problem solving and decision making वाली, बहुत ईजी है ये। Okay, so will definitely do this one. जल्दी से आ जाओ, जल्दी से लाइक कर लो, जल्दी से रेडी हो जाओ। जो जो आए हैं वो एक बार हेलो बोल दो। साथ ही साथ हमारा व्हाट्सएप ग्रुप है DUSOL का, जहाँ पे हमारी तरफ से सारी की सारी आपको मिल जाएंगी अलग-अलग इंपॉर्टेंट न्यूज़, स्पेशली हमारी क्लासेस से रिलेटेड, तो आप उनको देख सकते हो। यहाँ पे आपको पिंड मैसेज दिख जाएगा चैट बॉक्स में एंड डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। चलो गाइस लाइक करो पहले तो। हम्म, लड़के बुला के लाता हूँ, वेट करो। <laughs> Hello, hi Anushka, hi Harsh, hi Kannu, hi Anushka ji. ओह, Anushka दो बार हो गई, क्या बात है, अभी से ही मेरे को बहुत सारे वो दिखने लग गए आप लोगों के। नाइस, चलो जल्दी से आन दो लोगों को, then we'll start. Once the number goes above 10 we will be starting with the lecture. Alright, आज हम ये वाली इंपॉर्टेंट यूनिट ख़त्म करेंगे और मैं आप लोगों को कोशिश करूंगा आज रात तक, अ, जो व्हाट्सएप ग्रुप है उसके अंदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भेज दूं। कल कोशिश करेंगे कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की डिस्कशन कर लें, ठीक है। कल रात को तो I might not be able to because कल है new year and we should all celebrate the new year. यार सबको मज़े करने चाहिए, साल एंड होते जा रहा है तो मज़े करो। यार 10 बच्चे देखने से 2 लाइक्स क्यों हैं, लाइक तो करो। हम्म, pump that number at least. So yes, तो कल का देखते हैं, मोस्ट प्रोबेबली शायद हम सुबह के टाइम पे कर लें कल, but I am not sure. Sir आपको मिलकर गुरु दक्षिणा देनी है। ओहो, हर्ष जी कह रहे हैं। कोई नहीं हर्ष जी, इट्स ओके, आप दे लेना गुरु दक्षिणा कभी। वैसे यहाँ पे कौन कौन दिल्ली वाला है जो दिल्ली में ही रहते हैं? हाय वेरॉन, how are you? Sir हम क्या मज़े करेंगे, हमारा तो एग्जाम है। It's okay, अभी तुम देखो थर्ड यूनिट हम पूरी कर लेंगे, है ना। थर्ड यूनिट ख़त्म होने वाले के बाद हम, अ, कल आप चिल कर लेना थोड़ा सा, रात के टाइम पे एटलीस्ट 9 बजे के आसपास से you can definitely go, ठीक है। हरियाणा से है, पलवल से, अनुष्का कह रही, अनुष्का कह रही है मैं साउथ दिल्ली से हूँ, दैट्स गुड। तो मैं सोच रहा था दिल्ली वालों के लिए बहुत सारे अपने पास साइको प्रोडिजीज हैं, तो हम एक मीटअप रखते हैं किसी कूल से पार्क के अंदर, या जो सुंदर नर्सरी है उसमें लाइक एक पिकनिक काइंड ऑफ हो जाएगा। We can do that if you would like to, मज़ा आएगा उसमें। Let me adjust the camera better. Okay, है ना, एक ऐसे करते हैं एक मीटअप टाइप जहाँ पे हम मिलके डिस्कशन करें, बातें करें, है ना, ऐसा कुछ करते हैं, करेंगे। अ, मैं नॉर्थ वेस्ट से एम एस कह रहे हैं, दैट्स सो ग्रेट। सुंदर नर्सरी से डेली गुजरता हूँ सर। लो जी, क्या टेंशन है फिर तो, रोज ही गुजरते हो तो रोज ही आ जाना। लाइक कर दो गाइस जल्दी से, एंड जिस जिसने व्हाट्सएप अभी तक ग्रुप ज्वाइन नहीं किया वो जल्दी से कर लो। देखो सर डियर पार्क में बुला लो। और हाँ, हौज़ खास is a good place as well, deer park भी मिल सकते हैं। अनुष्का कह रही है एग्ज़ाम के बाद, अ, अनुष्का मेरे खुद एग्ज़ाम के, <laughs> आपके एग्ज़ाम के बाद मेरे एग्ज़ाम स्टार्ट है, तो मेरा फोर्थ को पूरा पूरा वाइवा है, देन मेरे नाइन से लेके ट्वेंटी जनवरी तक मेरे एग्ज़ाम्स हैं। अच्छा, आपका सेकंड सेमेस्टर कब से शुरू हो रहा है, एनी आइडिया, या इसके जस्ट बाद शुरू हो जाएगा? एनी डेट्स सेकंड सेमेस्टर की? कोई डेट्स आई है क्या? कोई डेट्स हो तो बताना मेरे को, ठीक है। तो येस अराउंड, अ, देखेंगे जैसा भी आपका नेक्स्ट सेमेस्टर का हमें पता चलता है, एक बार अकेडमिक कैलेंडर देख लेंगे, उस हिसाब से, अ, सर ये ग्रुप में डिस्कस कर लेंगे। अभी पढ़ा दो सर। ओहो सर आ कह रही हैं सर बकवास की बातें मत करो, पढ़ाई पे ध्यान दो, चलो जो करने आए हो। सर वीपी से पूछ के बताएँगे। आहा हाँ जाओ, चलो वीपी से ही पूछ के बताओ। Perfect, now let's move ahead guys. चलो अब हम करते हैं फाइनल यूनिट को, करेंगे एक मीटअप करेंगे बहुत सारे साइको प्रोडिजीज के साथ मिलकर, definitely. Thank you so much for these hearts. Perfect. Uh, क्या कह रहे हो? Hi Neepa, how are you? All right, unit three क्या है? Thinking, problem solving and decision making. Easy है, रिलेटिवली इजी है ये, ठीक है। लेट्स सी इसमें क्या क्या बातें हुई हैं। पहली बात तो यस, ये आपको तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट है कॉग्निशन एंड थिंकिंग में, तीन डिफरेंट चीज़ें, कॉन्सेप्ट्स, इमेजेस एंड प्रोपोजिशंस। ये तीनों चीज़ें आपको इन तीनों के बीच का डिफरेंस पता होना चाहिए। Then we have very important heuristics and algorithms, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ना इसमें। एक तो ये तीनों के ऊपर, इन तीनों को मिला के एक शॉर्ट नोट आ सकता है, ठीक है। Then rules of problem solving, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मेथड्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। लिखा लिखाया क्वेश्चन है ये ट्वेंटी मार्क्स में, या फिर हो सकता है टेन मार्क्स में आ जाए, ठीक है। परफेक्ट।
भैया are there any good MPhil colleges in Delhi R C I recognised? MPhil के लिए तो एक तो देखो हॉस्पिटल ही है इबास, पर शायद इबास में अभी एमफिल शायद ख़त्म हो गई है, we'll have to check that. सबसे बेस्ट तो इबास ही है, uh, तो उसके अलावा तो देखो गवर्नमेंट वाले नहीं है। All right, then we have, देखो ये इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर जो भी मेथड्स बताऊंगा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हिंड्रेंसेस इन प्रॉब्लम सॉल्विंग में ह्यूरिस्टिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, ह्यूरिस्टिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Decision making not so important, बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है। और ये लैंग्वेज एंड थॉट भी बहुत ज़्यादा बड़ी चीज़ नहीं है। चलो सिंपली शुरू करते हैं। पहली बात तो ह्यूमन थिंकिंग क्या होती है? Human thinking involves cognitive rearrangement of the symbols, concepts and information gathered through the environment and associating them with the stored memory. Basically, जब आप कोई भी चीज़ सोच रहे हो, जैसे मैंने आपको बोला कि अभी मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो you're thinking right now, right? So जो भी आप चीज़ अभी सोच रहे हो वो क्या है कि आप अपने मेंटली अलग-अलग सिम्बल्स को रीअरेंज कर रहे हो अपने दिमाग में, ठीक है, उनको कॉन्सेप्ट्स को रीअरेंज कर रहे हो और उनको कंपेयर कर रहे हो, एनालाइज कर रहे हो with the current information that you get from the environment. That is what you call is your human thinking. Okay, perfect, perfect. In psychological terminology, human thinking involves everything which goes on between stimulus and a response. ये देखो, एक स्टिमुलस और रिस्पॉन्स के बीच में जब आपको एक स्टिमुलस मिला, आपने उसके लिए एक रिस्पॉन्स दिया, तो जो भी हुआ प्रोसेस उसे आपको आपने क्या कहा, थिंकिंग कहा हमने उसे, ठीक है। A stimulus is an external event, okay, हमें पता है स्टिमुलस क्या होता है। ऑल राइट, अब देखो autistic thinking versus directed thinking, छोटू सा टॉपिक है, लेट्स सी द थिंक. अब जब आप अपने मनी मन में सोचते हो, जैसे मैं अभी मनी मन में सोचूं कि यहाँ पे सबसे अच्छा बच्चा कौन सा है, दैट इज ऑटिस्टिक थिंकिंग, ठीक है। वाइल डायरेक्टेड थिंकिंग क्या होती है, ऐसी थिंकिंग जो किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, किसी गोल पे रीच करने के लिए। एक होता है बेवजह सोचते रहना, टेररिस्ट आएंगे, टेररिस्ट को मारूंगा, वो वाला नहीं। <laughs> थैंक यू सो मच इतने सारे लाइक्स के लिए, आई मीन हार्ट्स के लिए। लाइक करो guys, 13 viewers are watching right now, like करो। एंड जिस किसी ने भी व्हाट्सएप ज्वाइन नहीं किया वो ज्वाइन कर लो पिन मैसेज के अंदर। Now I was talking about हाँ डायरेक्टेड थिंकिंग। तो किसी भी चीज़ के पीछे एक है, आप आंखें बंद करके सोच रहे हो टेररिस्ट आएंगे कॉलेज के अंदर, कॉलेज के टेररिस्ट मारूंगा, स्कूल के टेररिस्ट मारूंगा, वो एक नॉन डायरेक्टिव थिंकिंग है, उसका कोई, कोई प्रॉब्लम सॉल्विंग नहीं है, कोई मीनिंग नहीं है behind it, right. But when you are wanting to create something, solve a problem, make some reasonable decisions, all of this requires your directed thinking. Okay, on the other hand, thinking patterns which are private and use a lot of personal symbols having personal meaning is called as autistic thinking. Example, daydreaming. देखो daydreaming किसका कहाँ हेल्प होती है, ऑटिस्टिक थिंकिंग के अंदर होती है। Okay, now what is a concept?
बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो हमारी मेमोरी जो है ना, अगर आप कभी मेमोरी की स्टोरेज देखोगे तो आपको एकदम वैसी स्टोरेज दिखेगी जैसी आपको अपने, अ, कंप्यूटर के अंदर दिखती है, अपने पीसी के अंदर दिखती है। क्या दिखती है आपको? अलग-अलग फोल्डर्स बने हुए, और हर एक अलग-अलग फोल्डर में अलग-अलग इंफॉर्मेशन है, ठीक है। अलग-अलग फोल्डर्स हैं, हर एक फोल्डर में अलग-अलग इंफॉर्मेशन है, और each folder categorizes a different kind of information, right. जैसे कि मैंने अभी अपने डेस्कटॉप पे बना रखे हैं, अ, क्लासेस का सपोज एक पीडीएफ बना, वो बना रखा है, तो उसमें रिसर्चेज हैं, DU-SOL है, क्लास ट्वेल्थ है, C U E T P G है, राइट। ये सारे मेरे पास फोल्डर्स हैं, हर एक के अंदर एक अलग वो चल रहा है, ठीक है। Now the symbolic construction which represents certain common and general features of the objects and events are categorized as concepts. तो जैसे कि मैं कहूँ कॉन्सेप्ट क्या है, अ, मुंगेरी लाल के हसीन सपने, बिल्कुल सही, शेख चिल्ली की तरह बेन टेन पावर रेंजर्स हैं। <laughs> बिल्कुल बिल्कुल, ओके। अब जैसे कि मैं आपसे कहूँ व्हाट इज अ कॉन्सेप्ट, तो मगर मैं आपसे पूछूँ guys what is the concept of a dog in your mind. एक डॉग क्या होता है, एक कुत्ता क्या होता है, ठीक है। तो आप बोलोगे जी चार पैर हैं, एक पूंछ है, कोई ज़्यादा डैंक बच्चा कहेगा मेरा दोस्त है ना, तो भाई चार पैर हैं, एक पूंछ है, मुंह से बार्क करता है, है ना, पी-, अपनी पूंछ हिलाता है जब भी मैं उसके आसपास होता हूँ। तो मेरे according that's the concept of a dog. अब मैं जो भी एनिमल देखूंगा जिसके, अ, वो जुड़ रहे हैं features are resembling what I think of dogs, तो मैं क्या कहूँगा, अच्छा ये डॉग ही है। अच्छा ये कौन से वाली प्रोसेसिंग है गाइस, टॉप डाउन या बॉटम अप? जब मैंने देखा कि इतने सारे, अ, वो हैं, जिस भी चीज़ को मैं अभी देख रहा हूँ उसके ये सारे फीचर्स हैं। अब ये सारे फीचर्स मेरे डिस्क्रिप्शन से मैच कर रहे हैं, तो देयरफॉर मैंने कहा ये डॉग है, ये मैंने उसे एक डॉग्स के कॉन्सेप्ट के अंदर डाल दिया। तो मेरे को ये बताओ ये कौन सी प्रोसेसिंग है, कल ही पढ़ाया है, लेट्स सी किस किस को याद है, लेट्स सी, सब लिखेंगे। हर्ष कह रहे हैं टॉप डाउन, बाकी लोग? कशिश कह रही हैं thank you sir, the way you explain are understandable, your introduction to psychology video was very good and cause of that I did well in my exam. Oh thank you so much Kashish, and I hope आपको हम आगे भी हेल्प करते रहे इन सेमेस्टर 2।
गाइस जो जो कह रहा है टॉप डाउन वो एकदम गलत है, जो जो कह रहे हैं बॉटम अप वो एकदम सही है। क्यों टॉप डाउन गलत है और बॉटम अप सही है? क्योंकि मैंने आपको बोला कि जब आपने ये सारी डिस्क्रिप्शन देखी तब आपने बताया ये एक डॉग है। So you started from those छोटे छोटे डिस्क्रिप्शंस, चार लेग्स, एक पूंछ, मुंह से भौंकता है, मेरा पीछे चलता है, तब जाके बोला it's a dog. So that's a bottom up approach, that's a bottom up processing, ठीक है। सिमिलरली हमारे लाइफ में जो भी कॉन्सेप्ट्स होते हैं वो मेंटल रिप्रेजेंटेशंस होते हैं of the things around us, and it's not just one thing, it's the category of things, it's that folder, ठीक है। उस फोल्डर में क्या क्या चीज़ पड़ी हुई है वो बहुत ज़्यादा मैटर करती है, ठीक है। सो अगर मैंने कहा कॉन्सेप्ट ऑफ, पहला लिखा हुआ कॉन्सेप्ट ऑफ जेंडर, भाई कॉन्सेप्ट ऑफ जेंडर तो सबका ही हिला पड़ा है। एक कोई बोलेगा मेल फीमेल, कोई कहेगा L G B T Q, कोई कहेगा L G B T Q A I, कोई कहेगा L G B T Q A I plus, कोई कहेगा there is nothing like gender, we are gender fluid, तो इसको तो रहने दो। अगर मैं कहूँ concept of a father, who is a father, आप कैसे किसी इंसान को फादर बोलोगे, ठीक है। हर्ष कह रहे हैं कैसे याद करें top down bottom up, simple सी बात है, मैंने आपको कल ही बताया था। जब आप छोटे छोटे पार्ट्स देख के कंक्लूजन पे आते हो कि ये वो चीज़ है, अच्छा इसकी चार टांगे हैं, अच्छा इसकी पूंछ है, अच्छा ये भौंकता है, तो ये डॉगी होगा। That is नीचे से ऊपर जाना, बॉटम से अप। एंड टॉप से नीचे कब आओगे? जब टॉप पे आपको पता है पूरी इन्फॉर्मेशन है कि it's a dog, तब आप बताओगे कि डॉग है तो इसके ये ये ये, ये फीचर्स हैं, ठीक है। मनमीत कह रही हैं लेट हो गई, कोई बात नहीं जी, अब क्या कर सकते हैं। ओके, सो कॉन्सेप्ट की अगर मैं बात करूं, कॉन्सेप्ट एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है when it comes to this, ठीक है। Now concept के अंदर आपकी हर चीज़ आ जाती है, आप mental representation of a particular category of things जो करते हो, ठीक है। Now there are various types of concepts, let's see. अच्छा, there is a very interesting description difference between artificial and natural concepts. Artificial concepts जो होते हैं वो बड़े sharp and very well defined concepts होते हैं। These have defined and measurable properties and set of rules. तो सबसे ज़्यादा यूनिक कौन से होते हैं? आर्टिफिशियल। वो पहले से हमें पता है यही डिस्क्रिप्शन होगी। जैसे कि concept of a triangle, it is an artificial concept, क्योंकि ये जो चीज़ है वो एनवायरनमेंट में एग्जिस्ट नहीं करती। हम इसके बारे में सोचते हैं कि every triangle will have a three equal sides और स्क्वायर की हमेशा चार साइड्स होंगी, है कि नहीं? तो that's an artificial concept. While जो नेचुरल कॉन्सेप्ट्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा फजी या ब्लरी होते हैं, ठीक है, उनके बारे में हम एकदम अच्छे से नहीं सोच पाते, ठीक है। Interacting with the external world, these natural concepts are based on prototype. What is a prototype? Prototype is the best representative of a concept. जैसे मैंने कहा कॉन्सेप्ट ऑफ सोफा, अब आपने आँखों में इमेजिन किया आँखें बंद करके, तो किसी किसी को ये वाला सोफा दिख रहा होगा, हो सकता है किसी को ऐसे वाला सोफा दिख रहा हो। सो, जो भी प्रकार का आपको सोफा दिमाग में आ रहा है, दैट्स अ प्रोटोटाइप। आप सोचते हो कि एक सोफा ऐसा ही दिखता होगा, तो जो सबसे सबसे अच्छे तरीके से किसी एक सोफे को डिस्क्राइब कर सकती है इमेज, वो इमेज होती है प्रोटोटाइप। ठीक है, एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूँ नेचुरल कॉन्सेप्ट्स की जो नेचुरल एनवायरनमेंट में होते हैं, फॉर एग्जाम्पल फ्रूट्स। वो आप कहोगे भाई हमें तो पता है फ्रूट्स क्या होते हैं, then what is tomato? Is tomato a vegetable और a fruit? We think it's a vegetable but it's a fruit. Then why is it a fruit? How is it different from other fruits? That all matters. ठीक है, फॉल्टी कॉन्सेप्ट्स कौन से होते हैं? इनएक्यूरेट कॉन्सेप्ट जो आपने बस लाइफ में बना लिए हैं, जैसे कि स्टीरियोटाइप्स, प्रेजुडाइसेस। ठीक है, कॉनोटेटिव एंड डिनोटेटिव। ठीक है, डिनोटेटिव कॉन्सेप्ट्स वो होते हैं जिनके अंदर आप एक एग्जैक्ट डेफिनेशन देते हो, अ, जैसे कि mitochondria is the power house of the cell, that's a denotative concept. ठीक है, अभी बाद में बात करेंगे इस बारे में। एंड कॉनोटेटिव मींस इमोशनल और पर्सनल मीनिंग। तो जब आप किसी चीज़ का एक इमोशनल मीनिंग जोड़ते हो, जैसे कि what is suppose your mother for you, so आप एक बड़ा इमोशनल सा रिस्पॉन्स दोगे, that's a connotative concept. What's a denotative concept? What is an iPhone for you? तो आप आईफोन के सारे फीचर बता दोगे, that's a denotative concept. Okay, perfect. अब हम बात करते हैं इमेजेस की, और जब मैं इमेजेस की बात कर रहा हूँ, मैं हमेशा बात कर रहा हूँ मेंटल इमेजेस की। मेंटल इमेजेस क्या होती हैं भाई? Mental images are mental representation of the physical world around us. हमारे आसपास का जो फिजिकल वर्ल्ड है उसके बारे में जो हमारी एक मेंटल रिप्रेजेंटेशन होती है उसको हम क्या कहते हैं? हम उसे इमेजेस कहते हैं। ठीक है, अब इन इमेजेस की, जैसे कि फॉर एग्जांपल आँखें बंद करो और एक बार अपने घर से अपने स्कूल तक का या अपने कॉलेज तक का या अपने घर से एक नियरेस्ट शॉप तक का रास्ता मैप करो आँखें बंद करके। तो आप अपने घर से निकले, एक तरफ मुड़े, सीधा सीधा चले, फिर एक तरफ मुड़े, ऐसे ऐसे करके आपके दिमाग में एक मैप बन रहा होगा, right? That mental representation of the world around us is what we call as images. ठीक है, so that becomes the thing. अच्छा, इमेजेस को इन्होंने इतने डिटेल में बात नहीं करी है, वरना हम डेफिनेटली बात करते। ओके सर एक बात बताओ, जो हमारी ऑनर्स ग्रेड हो है वो चार साल की है या तीन? I guess आप लोगों के आ, उनकी तो चार साल की ही है, ठीक है। Sir I mean twelfth eleventh student of PCM, which subject should I choose as domain in CUET exam? जो जो आपने बेटा अपने ट्वेल्थ में पढ़े हैं वही सारे चूज करना। ऑल राइट, आगे चलते हैं। स्कीमास क्या होते हैं? While understanding about concept formulation, an important term is schema. Schemas are very closely related to concepts. ये बहुत सच बात है। These are cognitive frameworks that represent our assumption and information about the world. Schemas are generally more complex than concepts as they consist of distinct and varied concepts. Example, schema of self. इसके अंदर जैसे अगर कहूँ what is your schema of self, तो इसके अंदर आपके बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स आ जाएँगे। Your belief about yourself, your belief about your own attitudes, your thinking, your goals, your dreams, your wishes, your desires, your peers around us, your interaction with the people around us, ये सब आपके दिमाग में आ जाएगा and that becomes your schema. तो स्कीमा ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होता है, क्लोजली एसोसिएटेड टू कॉन्सेप्ट होता है। इसके अंदर वेरियस एस्पेक्ट्स आ जाते हैं and various types of concepts आ जाते हैं इनसाइड अ स्कीमा। ओके, बस इतनी बात आप याद रखो। Sir ji human eye is it important for perception? Absolutely super important. Working and adaptation दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ह्यूमन आई और ह्यूमन ईयर को बिल्कुल छोड़ के मत जाना, उसके बारे में हर चीज़ पढ़ के जाना, एज it is question आ जाएगा, ठीक है। नाउ प्रोपोजिशंस क्या होती हैं? अब हमने अभी तक क्या क्या बात करी? हमने सबसे पहले बात करी कॉन्सेप्ट की, फिर हमने क्या बात करी? इमेजेस की बात करी, फिर हमने बात करी स्कीमाज की बात करी, ठीक है। जैसे कि कॉन्सेप्ट्स क्या थे? The categories that we have in our mind, ठीक है। ये देखो, हम्म, ये देखो कॉन्सेप्ट्स क्या होते हैं? Mental categories of things around us, जिनको हम अलग-अलग कैटेगरीज में रखते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे। Alright, then we had the mental images, जो कि क्या होती है? Mental visual, mental representation of the world around us. Schemas जो कि very closely related to concept होते हैं, हमने उनकी बात करी। अब हम बात करेंगे प्रोपोजिशंस की, ठीक है। क्लस्टर ऑफ प्रोपोजिशन और नहीं, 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 यहाँ से देखते हैं। ह्यूमन माइंड विद अनकम्प्यूटेड, ठीक है जी। We have higher order cognitive ability which gives us chance to formulate complex relationship between concepts.
Even the purpose of thinking is to relate one feature of the concept to the entire concept and one concept to another concept. Hence, cognitive actions to take the, take the form of propositions. Propositions क्या होते हैं? These are sentences that relate one concept to another. Very very important. Proposition क्या होते हैं? सिंपल लाइन लिख लो। Proposition are sentences that join one concept to another. Example बोलूं? Example, my friend has a black Bolero. Bolero क्या है? एक कार है। तो my friend has a black Bolero, तो यहाँ पे my friend आ गया जो कि एक कॉन्सेप्ट है, एंड ब्लैक बोलेरो का भी एक कॉन्सेप्ट है कि एक गाड़ी होती है, काले रंग की गाड़ी है जिसका नाम बोलेरो है और वो ब्लैक कलर की है मेरे दोस्त के पास। ठीक है जी, सो दैट्स द थिंग। देखते हैं, देखते हैं Harsh, will try about it. Sir आज प्रोवाइड कर दोगे नोट्स या कल? कौन से नोट्स बेटा जी? यही है जो है, कोई एक्स्ट्रा नोट्स नहीं है, आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिल जाएँगे। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। क्लस्टर ऑफ प्रोपोजिशन। अब जैसे कि अगर मैं बोलूँ आपसे कुछ भी, अम, uh, suppose my car, uh, met with an accident. So अब देखो एक्सीडेंट भी एक कॉन्सेप्ट ही है, क्योंकि क्या होता है एक्सीडेंट अकॉर्डिंग टू यू? आपने क्या क्या हो सकता है एक स्क्रैच लगने को आपने कॉन्सेप्ट, uh, एक्सीडेंट बोल दिया हो, हो सकता है पूरी गाड़ी ठुक गई उसको आप एक्सीडेंट बोल रहे हो, राइट? तो ये चीज़ आ जाती है। जब बहुत सारे एक साथ प्रपोजिशंस आ जाते हैं तो वो क्या बनाते हैं? वो बनाते हैं mental models. And mental models are the structures that knit our interaction with the people and events in the world around us. ठीक है भाई, आगे चलते हैं। ओके, नाउ आते हैं इंपॉर्टेंट चीज़ पे। ये है important types of conflict in problem solving. Problem solving क्या होती है? एक प्रॉब्लम है, उसको सॉल्व करना है with the help of a process. ठीक है, उसके लिए सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा व्हाट आर प्रॉब्लम्स। तो प्रॉब्लम्स को हम on the basis of conflict बताते हैं कई बार। On the basis of what? On the basis of conflict बताते हैं। So there are various types of conflicts. ठीक है, various types of conflicts. Let's see. सबसे पहले अप्रोच अप्रोच कॉन्फ्लिक्ट। आपको चूज करना है बिटवीन टू सिचुएशन जिनके अंदर दोनों में बोथ हैव पॉजिटिव एस्पेक्ट्स, मतलब दोनों ही फेवरेबल हैं अप्रोच अप्रोच में। For example, going to a movie with your friends और going on a family trip या going on a family lunch.
ओहो, going for a movie with family और going on a date with boyfriend, बताओ भाई क्या चूज करोगे? Going for a movie with family और going on a date with your boyfriend और गर्लफ्रेंड, क्या चूज करोगे? मुश्किल है चूज करना, परिवार को भी नहीं छोड़ना चाहते पर बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड को भी नहीं छोड़ना चाहते। That becomes a place, that is where approach approach conflict comes in. ठीक है, तो जब दो आपके पास ऐसी सिचुएशंस है जो कि दोनों ही फेवरेबल है, ठीक है, तो, uh, in that case this is what you do, you have to choose between two favourable things. ठीक है, uh, मनमीत कह रही है फैमिली, विरोन कह रहा है मैं तो अकेले जाऊंगा, अनुष्का कह रही है होम स्वीट होम, मैं कहीं नहीं जाऊंगी, घर बैठे रहूंगी, एंड कन्नू कह रही है कि बॉयफ्रेंड होना चाहिए। हाँ हाँ <laughs> कोई नहीं, बन जाएगा भाई, आप लोग इंटरेक्ट करोगे कॉलेज जाके तो बन ही जाएगा। अवॉइडेंस अवॉइडेंस कॉन्फ्लिक्ट, ऐसी दो सिचुएशंस आ गई है जो तो आप दोनों ही नहीं सहना चाहते। फॉर एग्जाम्पल डेंटिस्ट के पास जाना जाओ या फिर दांत में दर्द सहो। अब आप डेंटिस्ट पे जाना भी नहीं चाहते, आपको डर लगता है डेंटिस्ट से, लेकिन दांत में इतना ज़्यादा दर्द हो रहा है जो आप सहना भी नहीं चाहते, तो आपको इन दोनों में से एक चीज़ चूज़ करनी पड़ेगी। ठीक है कि भाई, अ, या तो सहो या फिर डेंटिस्ट पे जाओ। ठीक है, ये चीज़ आ जाती है। नाउ अप्रोच अप्रोच कॉन्फ्लिक्ट के बाद अवॉइडेंस अवॉइडेंस कॉन्फ्लिक्ट देखा, अब एक आता है अप्रोच अवॉइडेंस कॉन्फ्लिक्ट। ठीक है, अप्रोच अवॉइडेंस कॉन्फ्लिक्ट क्या है कि भाई या एक चीज़ को चाहिए भी पर दूसरी चीज़ नहीं भी चाहिए। ठीक है, एग्जाम्पल ये वो है, शादी का लड्डू खाना भी है पर लेकिन शादी के बाद की प्रॉब्लम्स भी नहीं सहनी, है ना। बॉयफ्रेंड चाहिए भी पर बॉयफ्रेंड के टंटे भी नहीं सहने, इंडिपेंडेंट लाइफ भी चाहिए, है ना। और अगर मैं बात करूँ, हम्म, हाँ दोस्तों के साथ मज़े भी करने हैं लेकिन लाई-, आ, पढ़ाई भी नहीं छोड़नी, आ, वेट लॉस तो करना है लेकिन अच्छा फूड नहीं छोड़ना। तो ये अप्रोच अवॉइडेंस कॉन्फ्लिक्ट है जिसमें एक अच्छा पॉजिटिव चीज़ आप करना भी चाहते हो पर दूसरी नेगेटिव चीज़ आप नहीं करना चाहते। ठीक है, हम्म, पास होना है, वाह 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 वाह, बस बस बेटा बस बस, आराम से, इतनी भी बातें मत करो यहाँ पे, ठीक है, पढ़ाई का माहौल में रहो। नाउ आगे चलते हैं। Multiple approach avoidance conflict, multiple situations which have both desirable and undesirable outcomes. For example marriage और choosing a particular career और choosing a company for work. ऐसा होता है ना, कई बार आपके सामने बहुत सारी चॉइसेस आ जाती हैं, तब वो मल्टीपल अप्रोच अवॉइडेंस कॉन्फ्लिक्ट बन जाता है। Okay perfect, this was important. अच्छा ये देखो, ये एक प्रॉब्लम सॉल्विंग की साइकिल है। सबसे पहले आप क्या करते हो, डिफाइन द प्रॉब्लम, सबसे पहले आप प्रॉब्लम को डिफाइन करोगे। फॉर एग्जांपल कहोगे मेरा एग्जाम है, अब उसके बारे में आप ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लोगे, यानी गैदरिंग इन्फॉर्मेशन फॉरवर्ड करोगे, तो आप जानोगे कितना एग्जाम है, कितना सिलेबस आ रहा है। फिर आप पॉसिबल सॉल्यूशन सोचोगे, मेरे पास कितना टाइम बचा है और मैं क्या उसके अंदर सॉल्यूशन लगा सकता हूँ या लगा सकती हूँ। ठीक है, evaluation of the possible solution और टेस्टिंग हाइपो। अब, अब आप देखोगे आपके पास तीन चार ऑप्शन आ गए हैं करने को। अब आपने सोचा इनमें से मोस्ट फेवरेबल क्या है। आपने सोचा कि एक पूरी रात सो जाऊँ पढ़ लूँगा, एक कह रहे हो कि हाँ अभी पढ़ लेता हूँ बाद में सो जाऊँगा, एक, एक कह रहे हो कि चिट्स बना लेता हूँ, है ना। So that becomes a problem, right. Now, uh, तो इवैल्यूएट करो इनमें से बेस्ट कौन सा है, जो बेस्ट लगे उसको चूज करो और उसको अपनी लाइफ में लगाओ। फाइनली जब लाइफ में वो प्रॉब्लम सॉल्विंग के सॉल्यूशन को लगाओगे, उसका रिवीजन करो कि क्या आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुई कि नहीं हुई। ठीक है, दैट्स द थिंग। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मेथड्स ऑफ प्रॉब्लम सॉल्विंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। अलग अलग मेथड्स हैं, एक एक करके बात करेंगे। पहला आता है ट्रायल एंड एरर मेथड। बड़ा इजी है कि कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व करना है तो पहले एक बार ट्राई करो कि एक पॉसिबल सॉल्यूशन लगाओ, नहीं चल रहा कैंसिल करो, एरर करो, दोबारा नया पॉसिबल सॉल्यूशन लगाओ, आगे चलो। तो try and error, try and error वो सब करते रहो। ह्यूरिस्टिक और एल्गोरिथम की बात अभी हम करेंगे। एनालॉजी, एनालॉजी क्या है, पास्ट में कोई और ऐसी वो करी है सॉल्व तो उससे सीख लो। फॉर एग्जाम्पल आपने देखा कि आपकी जो स्कूटी है वो ख़राब हो गई है, अब आप जानना चा-, अब आप उसको ठीक करना चाहते हो स्कूटी को, तो आपने क्या पता लगाया, आपने देखा कि मेरे साथ प्र-, पास-, पास्ट में भी यही हो चुका है कि एक बार पहले भी मेरी स्कूटी ख़राब हो चुकी है। तब आपने क्या किया था, आपने वो चीज़ रिमेंबर करी कि मैंने तब क्या किया था। ठीक है, तब जो आपने किया था अब आपने उसे अपनी उसी सेम लाइफ में लगा लिया। दैट इज इट, राइट। जो आपने किया दैट इज एनालॉजी, कि मैंने पास्ट में क्या किया था, अब क्या मैं वो सेम काम यहाँ पे कर सकता हूँ, right. That is analogy. Means and analysis बहुत इंपॉर्टेंट है। Means and analysis, means and analysis में क्या होता है, आप अपनी बात तो पहली बात तो अपने बड़े गोल को छोटे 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 स्मॉलर गोल्स में डिवाइड कर लेते हो। ठीक है, क्या करते हो, you first of all divide each goal into sub goals. ठीक है जी, और आप स्टेप वाइज इन छोटे छोटे गोल्स को आगे चलते हो। ये देखो ऐसे, तो इंस्टेड ऑफ लूजिंग एक बारी में पच्चीस किलो, आपने छोटे छोटे दो दो किलो के टारगेट्स बनाए कि मैं हर हफ्ते दो दो किलो के टारगेट्स अचीव करूंगी, राइट। तो that becomes a thing, right. Perfect, perfect. जो जो बच्चे आ रहे हैं एक बार, अ, ये ज़रूर देखना, पिन कमेंट में व्हाट्सएप चैनल है, उसको ज्वाइन कर लेना, ठीक है।
Perfect. Now moving ahead, means and analysis हुआ। अब हम बात करेंगे एल्गोरिदम की। आपने बहुत ज़्यादा सुना होगा ये यूट्यूब का एल्गोरिदम, इसका एल्गोरिदम, उसका algorithm. What is the algorithm? Algorithm is a precise sequence of steps जिनको आप फॉलो करोगे तो आप राइट सॉल्यूशन पे पहुंच ही जाओगे, बट बार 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 कोशिश करके, ठीक है। Thinking patterns that automatically generate best solution if followed in a particular manner. तो एल्गोरिदम्स हमेशा एक स्टेप बाय स्टेप होता है, उसको आप तब तक यूटिलाइज करते रहोगे जब तक आप सही आंसर पे नहीं आ जाते। For example if I show you ping, जैसे कि मैं कहूँ पिंग गूगल डॉट कॉम, ये देखो, if I show you images, so जब आप ऐसा एक कोड देते हो अपने कंप्यूटर को कि भैया गूगल डॉट कॉम को बार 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 जाके उसका कनेक्शन देखो, तो that's an algorithm that you have given it. ये देखो पिंग गूगल डॉट कॉम, तो क्या हो रहा है, कंप्यूटर क्या कर रहा है, पिंगिंग गूगल डॉट कॉम, उसके पास मैसेज भेज रहा है कंटिन्यूअसली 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 भेजे जा रहा है, भेजे जा रहा है, अंटिल एक प्रॉपर सॉल्यूशन रीच नहीं हो जाता, ठीक है। Hi Akanksha, how are you? Okay, so algorithm क्या होता है, आपने देखा होगा एआई के अंदर बहुत ज़्यादा एल्गोरिदम की बात होती है, ठीक है। तो जब जब एआई के अंदर एल्गोरिदम की बात होती है, वो क्या एक सीरीज ऑफ स्टेप्स है जिसको आप यूटिलाइज करते जाओगे करते जाओगे करते जाओगे, कभी ना कभी राइट सॉल्यूशन में पहुंच जाओगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने कभी रूबिक्स क्यूब सॉल्व करी हो गाइस, तो आपको पता होगा कि रूबिक्स क्यूब के अंदर भी एल्गोरिदम लगते हैं। ये देखो रूबिक्स क्यूब, ये वाली क्यूब होती है कलर वाली, इसको सॉल्व करने के लिए भी you have particular algorithms. What do you mean by algorithm? Again आप उन दो तीन स्टेप्स को बार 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 फॉलो करते जाओगे करते जाओगे, तो एट द एंड आप एक राइट आंसर पे पहुंच ही जाओगे, आप एक राइट आंसर पे पहुंच ही जाओगे, ठीक है। परफेक्ट, चलो परफेक्ट परफेक्ट। नाउ ये होते हैं एल्गोरिदम्स। अच्छा, ह्यूरिस्टिक्स क्या होते हैं? ह्यूरिस्टिक्स अभी आप आगे जाके थोड़ा डिटेल में वैसे ही पढ़ोगे। ये जनरल रूल ऑफ थम्स होते हैं, हमारा सोचने का तरीका होता है, इसको मैं डिटेल में पढ़ाऊंगा आगे। ओके, चलो अदर प्रॉब्लम्स आपकी जो लाइफ में आ रही हैं, परसेप्चुअल प्रॉब्लम, आपने पहले से कुछ एक्सपेक्टेशन बना रखी है, आपने एक्सपेक्ट कर रखा है कि आपकी नई गाड़ी आएगी, बहुत बड़ी गाड़ी होगी, पर एक्चुअल में बहुत छोटी सी गाड़ी आई, तो आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग में प्रॉब्लम हो रही है। इमोशनल इम्पेशंस, फियर, एंग्जाइटी, ये सब देख लेना, इट्स नॉट सो इंपॉर्टेंट, मतलब इट इज इंपॉर्टेंट बट आप देख लेना, ये इंपॉर्टेंट है। बैरियर्स इन प्रॉब्लम सॉल्विंग, आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग के अंदर क्या-क्या दिक्कतें आती हैं, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो पहला आ जाता है मेंटल सेट।
मेंटल सेट क्या है? आपने जैसे एल्गोरिदम क्या होता है, एल्गोरिदम एक करेक्ट सीक्वेंस ऑफ वो है जिसको बार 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 अप्लाई करोगे तो कभी ना कभी यस आप पहुँच ही जाओगे राइट सॉल्यूशन पे। पर मेंटल सेट का बड़ा अच्छा एग्जांपल दिखाऊं, आप सबने मैथ्स पढ़ी होगी क्लास टेंथ तक, राइट? आपने क्या ये चीज़ ऑब्जर्व करी थी कि जब भी कोई आप एक्सरसाइज करते हो उसमें question number one two three four same होते हैं, सेम पैटर्न पे चलते हैं, पर जब जैसे ही फिफ्थ क्वेश्चन पे आ जाते हो आपसे वो क्वेश्चन सॉल्व ही नहीं होता। सिक्स्थ पे जाते हो सिक्स्थ भी सॉल्व नहीं हो पा रहा। क्यों नहीं हो पा रहा? क्योंकि <coughs> जब आपने इन चार को सॉल्व किया था तो आपका एक मेंटल सेट बन गया। अब आपके ब्रेन को आदत पड़ गई कि ये प्रॉब्लम ऐसे ही सॉल्व होगी। तो जब आप फिफ्थ क्वेश्चन में पहुँचे जो स्लाइटली डिफरेंट था, आप डिफरेंट पॉसिबल वे में सोच ही नहीं पाए। आप डिफरेंट पॉसिबल वे में सोच ही नहीं पाए। क्यों? क्योंकि आपका ऑलरेडी एक मेंटल बायस बन गया था कि ये प्रॉब्लम तो ऐसे ही सॉल्व हो सकती है, ये प्रॉब्लम तो ऐसे ही सॉल्व हो सकती है। तो यहाँ पे ये चीज आ जाती है, right? That is mental sets for you. अब जो जो मैं बातें बता रहा हूँ इनको डिटेल में बुक में से डेफिनेटली पढ़ देना, मैं आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ, ठीक है? मैंने तो ट्वेल्थ तक पढ़ी है सर। ओहो क्या बात है। हम्म, आकांक्षा कह रही हैं first time attending your live class but attended previous classes too, they are amazing and you teach very well. Thank you so much Akanksha. If you guys want to join for semester two, अभी अभी मैंने अर्ली बर्ड ऑफर निकाल दिया है। जो बच्चा पहले, अ, सेकेंड सेमेस्टर का हमारा कोर्स शुरू होने से पहले रजिस्टर कर लेगा उस लिंक पे, and the link is available in the WhatsApp group, तो आपको फर्स्ट मंथ की फीस पे फाइव हंड्रेड रुपीज़ ऑफ मिलेंगे। साथ ही साथ we have a referral program as well, यानी अगर आप अपने से जब अपने जुड़े हुए और फ्रेंड्स को रेकमेंड करते हो एंड they join, तो you get a bonus reward. And if anyone is interested in that they can message me on WhatsApp, I will be telling them about it. ठीक है, perfect perfect perfect. Uh, hi Sakshi, good evening. Perfect. तो मेंटल सेट हमने देखे। फंक्शनल फिक्सनेस, फंक्शनल फिक्सनेस ये होती है, मैंने आपसे पूछा आप जूते से पाँच चीजें बताओ क्या क्या कर सकते हो, तो आपने क्या बोला, हम इसे पहन सकते हैं, हम इसे अपनी बहन को पहना सकते हैं, हम इसको अपने भाई को पहना सकते हैं, हम इसको एक छोटे बच्चे को पहना सकते हैं। तो आपने क्या किया, आपने सोचा जूते से बस पहना ही जा सकता है जूते को और कुछ नहीं किया जा सकता। पर मैंने अगर मैंने बताया तो मैंने बोला भाई जूते के साथ आप इसको पौधे की तरह लगा सकते हो, आप इससे किसी को मार सकते हो, आप इसके लेसेस निकाल के रस्सी बना सकते हो, है ना, आप इसके अंदर कोई अपने हाथ भी गर्म रख सकते हो, आप चाहो तो इस जूते का और भी बहुत कुछ कर सकते हो, इसका कपड़ा निकाल के किसी और चीज़ पे पैच कर सकते हो, इसकी सोल को आप जला सकते हो और चीज़ों के बीच में चिपका सकते हो रबर को। There are so many things that you can do.
पर आपने क्या सोचा? आपने बस ये सोचा कि जूते को पहना जा सकता है। And that is what functional fixedness is. जब हम एक चीज़ के एक पर्टिकुलर फंक्शन पे फिक्स्ड हो जाते हैं कि इस चीज़ का और कोई तरीके से यूटिलाइज नहीं हो सकता, that is what, that is functional fixedness. Okay, कोई भी चीज़ का एक ही तरीके से यूज हो सकता है, ठीक है, परफेक्ट। सर स्टैटिस्टिक्स इजी है? नहीं बेटा इजी तो नहीं है, और आपका मैंने अच्छे से सिलेबस देखा था, काफ़ी कुछ है एंड काफ़ी कुछ में there is a little bit of problem. अच्छा, आपको सेमेस्टर टू की बुक्स मिल गई हैं क्या? अगर मिल गई हैं तो मेरे को डेफिनेटली बताना, and if it's online available तो मेरे को वो भी बताना। ओके, मनमीत ने कहा मार खा सकते हैं, absolutely right. Then you have ways of improving problem solving process, क्या क्या कर सकते हो ये आप देख लेना। कन्वर्जेंट वर्सेस डाइवर्जेंट थिंकिंग एक बार बता देता हूँ। डाइवर्जेंट थिंकिंग क्या होती है? जब आपके पास एक प्रॉब्लम होती है एंड आप उसके मल्टीपल सॉल्यूशन सोचते हो। जब मैंने आपको बोला ना आप इस जूते से क्या क्या कर सकते हो, तो वो डाइवर्जेंट थिंकिंग थी। वहीं कन्वर्जेंट थिंकिंग क्या होती है? एक प्रॉब्लम, एक सॉल्यूशन है, अ, नहीं नहीं नहीं, हाँ, डाइवर्जेंट थिंकिंग में क्या है, एक प्रॉब्लम के ऑल द पॉसिबल सॉल्यूशन सोचते हो। कन्वर्जेंट थिंकिंग में क्या कहते हो, आप वन राइट आंसर सोचते हो, आपको एक सही आंसर निकालने की कोशिश करते हो, ठीक है। So that becomes the thing. चलो परफेक्ट। रीजनिंग बहुत छोटा सा लिखा हुआ है, कुछ एज सच इसमें है नहीं। सब, अ, डिसीजन मेकिंग के अंदर बैरियर्स ये आ जाता है, ठीक है। हम्म, ये देखो अब, अच्छा आपके डिसीजन मेकिंग के अंदर क्या क्या, पहली बात तो डिसीजन मेकिंग क्या होती है, let me show you. Making decision is a process, therefore the process of problem solving eventually takes us the step of correct decision making. जब आपको किन्हीं दो चीज़ों के बीच में चूज करना पड़ता है, दो या दो से अधिक चीज़ों के बीच में, ठीक है। अच्छा अभी नहीं मिल रहा, ठीक है, दैट्स फाइन। चलो आगे चलते हैं। अब वाइल चूजिंग द ऑल्टरनेटिव्स आप क्या देखोगे अलग अलग, जैसे आपको डिसीजन लेना है कि आप इस लड़के एक्स लड़के के साथ रहो या फिर वाई के ऊपर मूव ऑन कर जाओ, तो पहली चीज़ आप देखोगे यूटिलिटी, कौन ज़्यादा फायदेमंद है, किसके साथ मेरी ज़्यादा इमोशनल बॉन्डिंग हो रही है, है ना, ये सब आप देखोगे। Number two, subjective probability is the guess और estimation that there are higher chances of one result to occur if particular option is chosen. आप देखते हो किसके साथ मैं लॉन्ग टर्म में ज़्यादा रह सकती हूँ, that is probability, subjective probability, आप वो देखते हो। स्टेजेस ऑफ डिसीजन मेकिंग क्या है, सेम प्रॉब्लम सॉल्विंग वाली है, थोड़ा सा डिफाइन, वो है, define the problem, analyse the problem, alternative solution ढूंढो, इवेल्युएट करो ईच, uh, ऑल्टरनेटिव को एंड बेस्ट ऑप्शन को चूज कर लो, दैट्स इट, बस इतनी चीज़ है। आपके डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम्स क्या हो सकती है? पहली बात तो लैक ऑफ इन्फॉर्मेशन, आपको सही ऑप्शन ही नहीं पता, दैट्स अ दिक्कत। इन्फॉर्मेशन ओवरलोड, इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल गई आपको कि आप सही से डिसीजन ले ही नहीं पा रहे, that becomes a problem. Okay, Then type of context, when the actual context of the problem is not known or not being understood, that it leads to incompatibility between the problem and the solution chosen. Simple सी बात है, आपको मैंने बताया नहीं कि आपको डिसीजन किस बात पे लेना है, मैंने आपको बस दो डिसीजन दे दिए। मैंने आपको बोला सपोज हर्ष या वेरॉन, अब आपने बोला अरे पूरा तो बोलो, हर्ष या वेरॉन क्या अच्छा लगता है, बुरा लगता है, इनके साथ पढ़ाई करना चाहते हो, इनको क्लास से निकालना चाहते हो, क्या चाहते हो? तो ये है इनकम्प्लीट क्वेश्चन ना, तो तब आपको प्रॉब्लम है। Lack of feedback, uh, when there is minimal external feedback or self feedback, then there are higher chances to indulge in similar mistakes as no follow up is being done. जब आपको कोई बाहर से बता नहीं रहा कि आपने सही डिसीजन लिया या नहीं लिया, इस डिसीजन का आपको फ़ायदा है या नुकसान, तो प्रॉब्लम है। कंफर्मेशन बायस क्या होता है कि आप सिंपली कंफर्म कर लेते हो जो बाकी लोग कर रहे हैं उनके साथ, ठीक है। कल्चर एंड जेंडर बैरियर्स, वही चीज़ है, आप अपने जेंडर की वजह से कुछ नहीं ले पाते हो decisions. Over confidence, under confidence, भैया आपको बहुत घमंड है यार, मैं तो कर ही लूंगा, तो आप क्या करते हो, बिना पढ़े चले जाते हो, फेल हो जाते हो। अंडर कॉन्फिडेंस क्या है, अरे मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा, कुछ नहीं कर पाऊंगा, इस वजह से जो पढ़ा लिखा था वो भी नहीं बोल पाते, that becomes a problem. Then finally आता है ह्यूरिस्टिक्स। ह्यूरिस्टिक्स क्या होते हैं? Heuristics are basically your ways of thinking, these are thinking patterns जो कि हम ना जजमेंट क्विकली करने के लिए यूज करते हैं। So these are our mental rules और जजमेंट, uh, थिंकिंग पैटर्न्स जो कि हमें कोई भी चीज़ को ईजिली जज करने में लगा देते हैं। For example, if I, if I ask you, uh, what do you, Manmeet कह रही हैं हर्ष भैया हमारे हेड हैं, अरे वाह, तो जीतेगा भाई जीतेगा, हर्ष भैया जीतेगा, बिल्कुल। हम्म, तो if I talk about this, suppose, uh, availability, availability heuristics क्या है? अच्छा, what do you think about guys, uh, Delhi के मोमोज? दिल्ली के मोमोज कैसे होते हैं? भले ही आप दिल्ली से ना हो, आप बताओ दिल्ली के मोमोज कैसे होते हैं, बताओ बताओ। हम्म, टेस्टी, मनमीत कह रही हैं। बाकी लोग, बाकी लोग का कोई वो नहीं है? A lot of the people will say tasty होते हैं, भले ही उन्होंने खाया भी ना हो। क्यों? क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा, अ, रेडिली अवेलेबल है कि हाँ यार सुना तो है, बढ़िया होते हैं। That is availability heuristics. मैं आपको कहूँ कि भाई दिल्ली से मोमोज लाऊं खाओगे, तो आप कहोगे हाँ हाँ बिल्कुल खाऊंगा यार। क्यों? क्योंकि इवन तो आपको पता नहीं मैं दिल्ली से कहाँ से लाया हूँ, पर आपका एक अवेलेबिलिटी ह्यूरिस्टिक्स बना हुआ है, क्विक डिसीजन मेकिंग का पैटर्न बना हुआ है कि ये इंफॉर्मेशन अबाउट दिल्ली का momos were so much prominent कि मेरे को जगह अच्छी लग गई। सिमिलरली आप लोगों ने आजकल देखा यूट्यूब, अ, इंस्टाग्राम पे कैफे विंक, ईस्ट दिल्ली में जहाँ पे बाहर स्नोफॉल हो रही है, है ना, किसी से भी पूछ लो क्या वो कैफ़े अच्छा है, भाई बहुत अच्छा कैफ़े है, हाँ मैं तो, अ, बिल्कुल वो मोमो, अ, मैं बिल्कुल कैफ़े विंक जाऊँगा। क्यों? क्योंकि उसके बारे में रेडिली इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। हाँ देखो मनमीत कह रही है बाहर से आके लोग दिल्ली के मोमोज खाते हैं, बिल्कुल सही। सो अवेलेबिलिटी ह्यूरिस्टिक्स क्या है? It is the tendency to make judgments about likelihood of an event in term in terms of how readily examples of that concept can be brought in mind. Simple सी बात है कि भैया मैंने आपसे पूछा कि मोमोज इंडिया के दिल्ली के कैसे होते हैं, आपने कहा बढ़िया ही होते हैं, क्योंकि आपको उसके बारे में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी मिल चुकी है कि हाँ भाई बढ़िया ही होते हैं, हाँ भाई बढ़िया ही होते हैं, ठीक है, perfect. Then we talk about the representativeness. अच्छा मुझे एक बात बताओ गाइस, एक बात बताओ, hmm, uh, what do you think of छपरी लड़के? What do you think of छपरी लड़के? Are they good, are they bad, and उनके क्वालिटीज कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? आप किसी भी छपरी लड़के को कैसे पहचानोगे? कैसे पहचानोगे कि एक बंदा, एक लड़का छपरी है? हैं? हाँ मनमीत कह रही हैं टाइट पैंट्स, कलर्ड हेयर, बिल्कुल है ना, एकदम निब्बा। हाँ निब्बा भी होते हैं छपरी लड़के। बताओ एकदम छपरी लड़के कैसे होते हैं? जैसे the way he dresses up, बिल्कुल बाबू सिन्हा जी, पर बताओ ना, डिस्क्राइब करो कैसे दिखते हैं, आप कैसे पता लगाओगे कि ये एक लड़का छपरी है? बताओ बताओ, how will you से? लाल, लाल क्या, लाल बाल, हम्म, a lot of chains and rings, है ना, वे ऑफ टॉकिंग, क्या मैडम अरे कहाँ जा रही हो, <laughs> क्या बोलते भाई मुंबई की गोली, <laughs> है ना, ये सब बातें, है ना। केटीएम, बिल्कुल केटीएम बाइक, बिल्कुल बिल्कुल सही सर। झाड़ू जैसे बाल होते हैं लंबे लंबे एकदम ऐसे ऊपर बना रखे हैं, है ना, और उन्हें हम छपरी बोलते हैं। अब आप सड़क पे खड़े हो, अब एक लड़का आपकी तरफ आता है, वुम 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 अपनी केटीएम के ऊपर, और एकदम से रोकता है। उसके लंबे खड़े हुए बाल हैं, एकदम उसने रंग बिरंगी चटक सी गुची की जगह पूची की शर्ट पहनी हुई है, है ना, और एकदम यहाँ से उसकी शर्ट खुली हुई है, चेन पहनी हुई है, और मुंह से उसने विमल थूका है। आप क्या कहोगे कि ये लड़का क्या है? क्या बोलोगे ये लड़का क्या है? बताओ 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 जल्दी से, I want that word.
ये तो छपरी है। हाँ बिल्कुल, ये तो छपरी है। अब ये जो छपरी है ना, ये जो छपरी है, ये है रिप्रेजेंटेटिवनेस ह्यूरिस्टिक्स। एडिडास की जगह अबीबास, बिल्कुल ये है रिप्रेजेंटेटिवनेस ह्यूरिस्टिक्स। ठीक है भाई। So more closely an event or object resembles the typical example of a particular concept, the more likely it belongs to that concept. कि जितना ज्यादा ये लड़के के पास, अच्छा इसके सारे के सारे हो गए, केटीएम भी है, लंबे बाल भी हैं, चेन्स भी है, और इस, इसके क्या बोलते हैं, पाशा भाई ऐसे ही बोलता है, ठीक है, ये सब आ जाता है। तो जब आपने देखे कि ये सारी qualities are matching a typical छपरी, तो आपने कहा ये लड़का तो छपरी ही है, है ना। So that is representativeness heuristics. अच्छा एक बात बताओ लड़कियों, आप तो यहाँ पे मोस्टली फीमेल्स ही हो, अब आपने दिमाग में बना लिया रिप्रेजेंटेटिवनेस कि ये तो, ये तो छपरी है, तो आप इससे बात करोगे, ऐसे लड़के से आप बात करोगे? क्या लगता है, will you talk to him या आप इग्नोर करके चले जाओगे? क्या लगता है, will you talk to him? सबने कहा नहीं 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 नहीं, अरे सबने छपरी देखे भाई। No, exactly right, that is why heuristics are important. Heuristics help you easily make that decision. अरे ये तो छपरी है, इससे मैं बात नहीं करूंगी, ऐसे अजीब सी तरीके से बात करेगा, देख कर ही यू टर्न, बिल्कुल सही। अब देख रहे हो कितनी जल्दी प्रॉब्लम सॉल्विंग, कितनी जल्दी डिसीजन मेकिंग कर ली। This is where heuristics comes in, है ना? इंटरेस्टिंग है ना? That's what happens. चलो perfect perfect perfect. Anchoring and adjustment, चलो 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 एंकरिंग एंड एडजस्टमेंट की बात करते हैं। एंकरिंग एंड एडजस्टमेंट क्या है? जैसे कि गाइस आईफोन अच्छा होता है ना, हम्म, अच्छा होता है। क्यों अच्छा होता है आईफोन? क्यों अच्छा होता है ये बताओ? फीचर्स की वजह से। कैमरा अच्छा होता है, बिल्कुल सही, कैमरा अच्छा होता है ना, ओनली बैक। आ, सबसे नंबर वन प्रायोरिटी क्या होती है कि भाई कैमरा अच्छा होता है, डेढ़ लाख का होता है, सिंबल स्टेटस होता है, पर सबसे बड़ी बात क्या है कि कैमरा अच्छा होता है। ऑब्वियसली आई टू से एंड्रॉइड इज बेटर, पर at the end of the day more like क्या बोलते हैं कि भाई आईफोन का तो कैमरा बहुत अच्छा होता है, अरे भाई किसी पर आईफोन है फोटो खींच दो, ये बोलते हैं ना। क्यों बोलते हैं? क्योंकि हमारे दिमाग में हमने एक इंफॉर्मेशन पे एंकर कर लिया है। जो इंफॉर्मेशन मुझे सबसे पहले पता चली थी मैंने उस पे एंकर कर लिया कि यही सत्य है।
ये ही इंफॉर्मेशन सत्य है कि आईफोन का कैमरा अच्छा ही होता है, बस that is anchoring bias, anchoring heuristics. In a difficult situation we always start with certain subjective probability and then हाँ ठीक है जी, whenever we make these adjustment, अरे हाँ, so the starting point acts as an anchor for the follow up adjustment. अब आपने दिमाग में क्या बनाया हुआ है, आईफोन का कैमरा तो बहुत अच्छा होता है। अब आपने किसी का आईफोन हाथ में लिया, अब आपने चला के देखा कि भाई कैमरा तो अच्छा है, अच्छा सिक्योरिटी वगैरह, अरे पर इसमें आप कैसे डालते हैं, अरे पर ये तो डेढ़ लाख का है। तो आपने धीरे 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 धीरे, क्या है, बकवास लगता है, इतना अच्छा नहीं लगता, बेकार ही है भाई, अपना आई अपना पिक्सल बहुत बढ़िया है, I am a Pixel boy, I use Google Pixel. हम्म, तो यस बिल्कुल सही है ना। सो ये चीज़ आ जाती है। तो एंकरिंग क्या है, शुरू में एंकर किया आपने, सबसे पहले आपको जो इन्फॉर्मेशन मिली उस पर अटक गए कि आईफोन का कैमरा अच्छा होता है, ठीक है। बाद में क्या आपने किया, आपने बाद में फॉलो अप किया, ठीक है, बाद में उसको फॉलो अप किया, तो एडजस्ट करा उसको, जो एंकर था कि आईफोन का कैमरा अच्छा होता है, आपने उसे धीरे धीरे एडजस्ट किया। फाइनली एट्रीब्यूट सब्सटीट्यूशन क्या है, It can also be called as substitution bias. Here, a person is solving problem by using incorrect substitution. This substitution may help happen unconsciously and we choose whatever is available to our mind rather than what needs to be chosen. तो मजा ही नहीं आया, तो समझ ही नहीं आया। Optical illusions are a best example. आहा हा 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 हा, ये देखो एट्रीब्यूट सब्स्टिट्यूशन ये होता है। कभी आपके साथ ऐसा हुआ है, अंधेरे, बंद अंधेरे में आपको लग रहा है आपको कोई भूत बैठा हुआ है, चेयर के ऊपर भूत बैठा हुआ है, और लाइट खोलते हो तो क्या होता है कि वो तो आपके कपड़े पड़े हुए थे, वो आपको भूत जैसे लग रहे थे, है ना भाई। मैंने तो जंग छेड़ दी कि आईफोन बेटर होता है या क्या बेटर होता है, है ना। ना, है ना, रोज ही लगता है कि भाई, अ, वो भूत बैठा हुआ है, जब इन, जबकि इन रियलिटी आपके पास कपड़े ही पड़े हुए हैं on a chair. That, that over there is your, uh, false substitution वाला। ये देखो ये वाला एट्रीब्यूट सब्स्टिट्यूशन वाला। Optical illusion are the best example. In day to day life we sometime perceive a three dimensional figure as two dimensional. Other बकवास की बात ये क्या है कि भाई आप गलत, गलत, अ, एट्रीब्यूट्स को सब्स्टिट्यूट कर देते हो टू अ थिंग। जैसे कि अंधेरे के अंदर ऐसा सा कुछ पड़ा हुआ है तो आपको लगा ये तो भूत है, ए, ऐसा थोड़ा ना भूत होता है, ऐसा सा भूत होता है, आपको क्या लगा ये भूत है, आपने उसको गलत एट्रीब्यूट्स दे दिए, जबकि इन रियलिटी वो एट्रीब्यूट्स उसके थे भी नहीं, ठीक है। तो ये चीज आ जाती है। चलो परफेक्ट। अब लैंग्वेज एंड थॉट, एक छोटा सा बच्चा है, आठ बज चुके हैं, I have a class with class twelve students, तो I will tell them class starting by ten.
एक second, let me inform students, class 12 class starting by 8:10। Perfect. चलो, लैंग्वेज एंड थॉट क्या होता है? लैंग्वेज एंड थॉट क्या है कि आपकी लैंग्वेज थॉट पे कैसे डिपेंडेंट है एंड आपका थॉट लैंग्वेज पे कैसे डिपेंडेंट है। वैसे it's a very big theory, पर आपकी इसमें बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, ठीक है। अ, सिर्फ छोटी सी बात लिखी है लिंग्विस्टिक रिलेटिविटी हाइपोथेसिस के बारे में, ठीक है, और उसमें भी बस इसका नाम ही लिखा हुआ है। तो मैं कहूँगा इस पे बहुत ज़्यादा ध्यान मत दो, ना भी दोगे तो चलेगा, क्योंकि I don't feel कि वो इतने से पैराग्राफ में से आपको शॉर्ट नोट बनाने को देंगे, ठीक है, तो इसको बहुत ज़्यादा टेंशन ना लेना। चलो, मेन मेन चीज़ें मैंने आपको सारी की सारी करवा दी हैं। आज रात को कोशिश होगी कि 12-1 बजे तक आपको व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर, अ, इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स आ जाए, ठीक है, इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस। और कल अब देखते हैं, कल तो वैसे भी वो है, अ, पार्टी टाइम है, तो पार्टी टाइम के बाद या तो सुबह लेंगे या दोपहर टाइम लेंगे, अब देखते हैं कब आप लोगों की मैं क्लास लेता हूँ। सिक्स टू एट के बीच में तो नहीं हो पाएगी, मेरे घर पे भी पार्टी है। अब उसके बाद देखते हैं अराउंड 9 के आसपास, पर फिर मेरा पार्टी टाइम है तो विल सी टू that, हो सकता है दिन में करें। In any case WhatsApp group पे मैं आपको बता दूँगा ज्वाइन कैसे करना है, आपको यहाँ पे दिख जाएगा लाइव चैट के अंदर, ठीक है, परफेक्ट। तो इसके साथ गाइज हमने कंप्लीट सिलेबस रिवाइज कर लिया गाइज। मजा आया, मजा आया, मजा आया, और मजा आएगा। हम सेमेस्टर 2 में तो मजे ही बाँध देंगे। सेमेस्टर 2 में मैं अपनी तरफ से आप लोगों के लिए रीडिंग्स लिखूँगा और अपनी तरफ से आप लोगों को रीडिंग्स भेजूँगा, ठीक है, तो डेफिनेटली ना सर रात को 60 एम एल बस। ओ हो हो हो, क्या बात है हर्ष, पढ़ाई लिखाई पे ध्यान दे लो। हम्म, भाई क्या लड़ाइयाँ कर रहे हो, इतना भी मत करो। चलो धन्यवाद सर। सर बायो कैसे कवर होगा? बायो में देखो प्रॉब्लम है, ठीक है, बायो वाले में एक ही दिन है, तो आपका परसों एग्ज़ाम हो जाए, उसके बाद, अ, फर्स्ट के शाम को एंड सेकंड की पूरे शाम को, हो सकता है हम थोड़ा लंबा ले बायो में, ठीक है, तो हम करेंगे। एक ही दिन है, 2 और 3 को एग्ज़ाम है, ठीक है। तो मैं एक काम करूँगा, कल के बाद जब आपका एग्ज़ाम होके वापस आओगे ना, तो मैं शाम टाइम बायो के लिए क्लास रखूँगा, जल्दी जल्दी छोटी मोटी चीज़ें रिवाइज करा दूँगा और एंड कोशिश करूँगा कि आप लोगों को इंपॉर्टेंट टॉपिक्स उसी रात को दे सकूँ, ताकि आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस 2 तारीख को कर सको, ठीक है। ये मैं अपनी तरफ से कोशिश करूँगा। बाय बाय वेरॉन।
आप हमको पास करवाते रहो। डेफिनेटली मनमीत, हम तो पास करवाते रहेंगे। You guys stay connected with the channel, okay? ये छोटी सी कमिटमेंट मैं आप लोगों से चाहता हूँ कि चैनल के साथ कमिटेड रहो। एंड दूसरी बात, share it with your friends, that's it. सिर्फ अपने तक मत रखो, जब आप ज्ञान दूसरों में फैलाते हो तो आपका ही बढ़ता है, ठीक है। So share the resources with your friends, they too will get. और इसमें ये तो आपका वैसे भी रेगुलर कॉलेज नहीं है जो किसी से आप ज़्यादा नंबर ला के कहीं चले जाओगे। So help others, when you help others God will help you. Literally, uh, आज मेरा, uh, टू व्हीलर रुक गया था बीच रास्ते में, someone helped me and kicked it till a mechanic, so that was a good thing. अब उस बंदे की पॉजिटिव थिंग्स उसको लाइफ में आगे हेल्प डेफिनेटली करेंगी, राइट। तो similarly you to help others, जो भी रिसोर्सेज मिलते हैं उन्हें शेयर करा करो। परफेक्ट, चलो with that guys I will end today's lecture and I will meet you in the next one. चलो गाइज, बाय बाय। <laughs>